दोस्तों जो मैं इसके कुछ important questions करेंगे तो देखोगे यहां जो first question है यहां देवाए कि if x plus 1 by x का value देदिया होए 2 then the value of x to the power 7 plus 1 by x to the power 5 का value क्या होगा तो देखोगे ऐसे questions को हम क्या करेंगे assume करके answer को fight करेंगे तो यहां पर x का value अगर 1 assume कर ले तो क्या हम इस value को यहां अगर put करें तो क्या ही है हमारा दोनों left hand side और right hand side क्या यह equal होगा यानि satisfied होगा तो check करेंगे तो यह देखोगे यह 1 plus 1 by 1 यह हो जाएगा 1 plus 1 by 1 करोगे तो 1 होगा 1 plus 1 यह हो जाएगा 2 जो कि है यहां पर यहां पर यहां पर 1 का 7 करोगे तो क्या होगा 1 ही होगा and then यह plus 1 by again देखोगे यहां पर हो जाएगा आपका x का value हमारा 1 तो 1 का power 5 करोगे तो 1 ही आने वाला है तो यह हो जाएगा again 1 यानि 1 plus और यहां देखोगे 1 by 1 यानि 1 हो गया तो 1 plus 1 कितना हो गया 2 तो इस questions का जो correct answer होगा 2 होगा options में देखोगे option number हो जाएगा फिट c correct नेक्स question देखोगे question number 2 यहां देखोगा a a square plus b square plus c square is equals to a b plus b c plus c then the value of a plus c divide by b is तो इसका value आप से पूछ रहा है क्या होगा ठीक है तो अब इस questions को कैसे करोगे तो यहां भी क्या करेंगे हम assume करके answer को find करेंगे देखोगे अगर हम a b c 3 को अगर वेलू 1 अगर लेले ठीक है यहां अगर हम पूट करें तो यह क्या satisfied होगा पहले चेक करेंगे तो यह देखोगे 1 का square plus 1 का square plus 1 का square यहनी कितना होगा यहां 1 plus 1 plus 1 यहां यहां 3 is equals to 1 into 1 1 plus again 1 into 1 1 होगा और plus 1 into 1 करोगे 1 होगा यहां यहां 1 plus 1 plus 1 कितना होगे यहां satisfied है तो हम क्या करेंगे अब जेखोगे a b c का वेलू 1 आया ना 1 1 है तो इसी को मिहां पे put कर देंगे तो a plus c यानि 1 plus 1 और divide by 1 b का वेलू भी 1 है तो 1 plus 1 होगया यह होगया 2 और divide by 1 2 by 1 होगया हमारा 2 तो इस questions का जो answer होगा यह हो जाएगा 2 options में देखोगे option number हो जाएगा फिर b करेंगे next question देखो question number third यहाँ देखोगे यह divide में है ना numerator में है root under x plus 2 plus root under x minus 2 और नीचे है denominator में root under x plus 2 minus of root under x minus 2 तो आप से पोच रहा देन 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 वेलू of a square minus a into x तो ऐसे condition में हम इस questions को कैसे करेंगे तो यहाँ अगर हम x का value अगर हम 2 ले ले देखो आप 2 क्यों लिए यह मैं आपको pillar करवा देता हूँ यहाँ दिया हुआ root तो हम root के अंदर ऐसा value को put करें कि यह perfect square बन जाए ठीक है तो अगर हम यहाँ पर देखोगे x plus 2 है अगर हम यह 2 ले ले तो यह फिर क्या हो जाएगा 2 plus 2 4 और 4 कितने का square होता है 2 का square यहाँ रूट से हमारा root अंदर 4 जो होगा वह बाहरा के 2 आ जाएगा ठीक है और यहाँ पर देखो 2-2 यह फिर क्या हो जाएगा 0 हो जाएगा समझ में आ गया तो अब इस questions को आगे हम लोग solve करें तो यह हो गया 2 plus 2 यानि 4 root 4 और यह तो 0 हो जाएगा और नीचे आ जाओ फिर यह हो जाएगा root 4 और यह वाला तो अमारा term 0 हो जाएगा a square minus a square हो गया आपका 1 का square minus a means हो गया आपका 1 into x means हो गया 2 इसको solve करेंगे तो यह आगया minus 1 इस questions का answer हो गया minus 1 option number d next question देखो question number 4 यहाँ दिया हो है if a plus b is equals to दिया हो है 1 then आपसे पोछ रहा है कि find the value of a cube plus b cube minus a b minus a square minus b square का यहाँ दिया हो है whole square ठीक है तो ऐसे condition में इस questions को कैसे solve करेंगे तो देखोगे सबसे पहले हमें काम करते हैं यहाँ पर assume कर लेते हैं तो a का value अगर हम 0 ले ले और b का value अगर 1 ले ले तो यह satisfied होगा यहाँ से solve करोगे तो यह प्लस वन आएगा तो अब इसी को हम यहाँ पर put कर देंगे तो देखोगे यह हमारा 0 है तो कुन सा कुन सा कर जाएगा यह कर जाएगा यह वी cancel हो जाएगा या अब इस b के place में 1 put करेंगे तो 1 का cube करोगे तो 1 आएगा फिर यह minus और यह फिर bracket में ह हो जाएगा minus 1 का square करोगे तो 1 होगा यहाँ पर देखोगे यहाँ again square है तो यह स्कौर कर लगते है तो यह होगा plus 1 minus और यहां से solve करोगे तो यह plus 1 आएगा और यह plus 1 यह minus 1 इसको cancel कर दोगे तो यह 0 हो जाएगा तो इस questions का जो correct answer होगा 0 होगा options में देखोगे option नमर हो है then the relation between a b and c is और यह चार options दे दिया है ठीक है ऐसे condition में आपको क्या करना होगा हम सबसे पहले क्या करेंगे जो तीनों equal वाला है इसको हम लेकर चेक करेंगे अगर यह satisfied है तो फिर आगे चेक करना नहीं होगा या फिर नहीं होगा तो फिर आगे देखेंगे ठीक है तो यहां तीनों को मीखोले लेते हैं तो विजमें यहां पर पुत कर लेते हैं तो यहां लेफ्ञाएंस साथ के यहां से स्वाल पर वे तूह होगया फ्रेखलोगे श्रो mí elders स्कूर आम है अब इस एक सट है तो यहां पर ऑफिक खार यहां से शोलफ कर ओगया तो यह उलब पूर है और इन्टू 3 करोगा, यानि 9a स्क्वार आएगा, अब इस सट देखते हैं, तो यहाँ देखोगे, यह भी a, यह भी a हो जाएगा, यानि कितना हो जाएगा, 3a हो गया, और 3a का यह हो गया, आपका होल स्क्वार, तो इसको सॉल करोगे तो यह क्या आजाएगा, 9a स्क्वार यह दोनों फिर क्या होगा, आपस में equal है, है ना, तो हमारा answer हो जाएगा फिर, option number, डिक्यों की satisfied है, next question देखो, question number 6, यहाँ पर देखाएगा है कि for real a, b, c, if a square plus b square plus c square is equal to a, b plus b, c, plus c, then आप से पोच रहा है कि a plus c divided by b का value क्या होगा, तो ऐसे condition में हम क्या करते हैं, यहाँ a, b, c है ना, आप देखोगे, यहाँ पर हम value assume करेंगे कि left hand side और right hand side equal हो जाए, तो अगर हम a, b, and c, तीनों का value होगर हम 1 ले ले ले, तो यह देखो कि satisfied हो जाएगा, क्योंकि 1 का square 1 होगा, यहाँ भी 1, यहाँ भी 1, यहाँ भी 1, यानि left hand side मिलेगा 3, और right hand side क्या होगा, 1 into 1, 1, यह भी 1, यह भी 1, यानि 3, satisfied है, अब इसी 1 को हम क्या करेंगे, यहाँ पर put कर देंगे, ठीक है, तो यह 1 plus 1, यानि उपर हो गया 2, और नीचे हो जाएगा, फिर 1, तो 2 by 1 हो गया, हमारा answer 2, तो इस questions का जो correct answer होगा, 2 होगा, options में देखोगे, option number हो जाएगा, फिर first correct, next question question number 7, यहाँ देखोगे, if root y is equal to 4x, then x square by y का value आपसे पूछ रहे क्या होगा, तो यहाँ पर हम क्या करते है, squaring on both side कर लेते हैं, इस तरह से, ठीक है, तो यह फिर क्या हो जाएगा, यह root और यह square, cancel हो कि यहाँ यह y हो गया, और यह हो जाएगा, 4 का square 16, और यह हो गया आपका x square, हमें find करना, x square by y, तो एक काम करते हैं, यह x square by y, फिर कितना हो जाएगा, यह y is set आया, यानि डिवाइड हो गया, और यह 16 is set जाएगा, तो नीची आएगा, यानि 1 by हो जाएगा, 16 is questions का correct answer, options में देखोगे, option number हो जाएगा, फिर first correct, next question देखो, question number 10, यहाँ देखो है, if a by b plus b by a is equals to 2, then, आपसे पोच रहा है कि a minus b का value क्या होगा, अब इस questions को कैसे करोगे, तो सबसे पहले हम यहाँ से solve करते हैं, ठीक है, तो इसको अगर हम cross multiply करें, तो यह हो गया a square, और यह हो जाएगा, plus b square, और नीचे आजाएगा, आपका a b equals to 2, इस a b को उस side लेकर जाते है तो यह हो गया a square plus b square equals to 2 a b, अब इस 2 a b को इधर लेकर आजाए, तो a square plus b square minus 2 a b, अब इसको इस side लेकर तो यहाँ 0 हो जाएगा, और यह देखो कि यह formula हो गया हमारा, a minus b का यह हो गया whole square, ठीक है, equals to 0, तो a minus b हमारा क्या मिला, 0 मिला, यही पुछा था न, यह minus b का value क्या आफसेंस में देखोगे, आफसेंस नमबर हो जाएगा, फिर सी करें, तो अभी तक आप चैनल को सबस्क्राइब नहीं के, तो चैनल को सबस्क्राइब करके, बेल आगएं को प्रेस कर लिजेगा, ताकि आने वाले वीडियो को नोडिफिकेशन आपको आशा नीचे मिल सकें झार मुआ नहीं नहीं करूल को आपका कर दो प्रे अःनल को स unified लिजेए ढया वीडियो को सबस्क्राइब कर वाले रेका कर दो हूआँ कैनल को सबस्क्राइब कर रचने झा झाले कर omega